Okay, so hello and welcome guys, welcome back to Omnibulls. This is Hardeep Malik and चलिए आज हम देख लेते हैं कि हमारा जुलाई का मंथ कैसा रहा था। तो पहले मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ कि हमने अराउंड 14 लाख या 15 लाख कुछ मार्जिन यहाँ पे यूज़ किया था। लेकिन अगर आप हमारी पुरानी वीडियोस में देखोगे तो यहाँ पे कभी 20-22 लाख भी पड़े होते थे एंड उससे पुरानी वीडियोस देखोगे मार्च के आसपास की तो यहाँ पे 30 लाख भी कैपिटल यहाँ पे था। तो मैं धीरे धीरे करके कैपिटल इसके अंदर से विड्रॉ करता जा रहा हूँ, क्योंकि आपको यहाँ पे देखोगे कि बहुत ज़्यादा कैपिटल की ज़रूरत है नहीं आपको एक्चुअली पैसा कमाने के लिए। एंड बाकी ये वाला जो है हम जो हमारा ओमनी algo है उन सब में यूज़ कर रहे हैं इस चीज़ को, राइट। जो मेन अकाउंट है उसके अंदर फिर मैं उसको ट्रांसफ़र कर देता हूँ, क्योंकि यहाँ पे जो है अब डेली डेली अब बड़े बड़े पैनल दिखाना और ये सब करना फिर वो वर्थ it लगता नहीं है। तो बाकी मैं बस छोटे से 10-15 लाख के कैपिटल से ही आपको वहाँ पे Telegram पे दिखा देता हूँ कि किस तरीके से आज हमने ट्रेड लिया था, राइट। क्योंकि 10 लाख जो है एक अमाउंट थोड़ा मल्टीपल्स ऑफ 10 में आ जाता है, हंड्रेड्स में आ जाता है, तो उससे क्या है कैलकुलेशन करना थोड़ा ईजी रहता है। क्योंकि मेरा जब यहाँ पे 10 का है और उधर मैं 1 CR के राउंड डिप्लॉय करता हूँ तो वो 10 टाइम्स का इसके अंदर सीधा सीधा फर्क आ जाता है। तो फिर थोड़ा मैनेज करना ईजी हो जाता है, कैलकुलेट करना रिटर्न वाइज। तो फिर मैं इसके अंदर वही 10 से 15 लाख ही इसमें डाल के रखता हूँ। एंड इसमें से भी आप देखोगे तो मैं ये पूरा यूज़ नहीं करता हूँ, 10 से 11 लाख ही एट मैक्स मैं इसके अंदर यूज़ करता हूँ trading के लिए, राइट। तो ये मैं आपको दिखाता हूँ कि हर बारी मैंने आपको यही वाला अकाउंट दिखाया है XN5739। तो मैं इस पर क्लिक करके भी दिखाता हूँ कि ऐसा कुछ वो नहीं है कि कुछ चेंजेस करें। मैं रिफ्रेश भी आपको यहाँ पे करके दिखा देता हूँ, राइट। तो हम आ जाते हैं यहाँ पे PNL dashboard के। तो ये कंसोल है XN5739, यही हरदीप मलिक वही वाला अकाउंट है यूट्यूब वाला। तो मैं हमेशा यही वाला आपको शो करता हूँ, राइट। तो अगर हम यहाँ पे देखेंगे futures एंड ऑप्शन मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ एंड हम जुलाई के मंथ का अगर देखेंगे तो 1 जुलाई से लेकर 31 जुलाई तक का PNL यहाँ पे FNO का, क्योंकि मैं इसके अंदर stocks तो ट्रेड करता नहीं हूँ। तो आप यहाँ पे देखोगे कि ये कुछ कुछ 1 2 3 4 5 6, तो 6 दिन हमें यहाँ पे लॉसेज हुए थे एंड 4 3 4 8 9 और 11, तो अराउंड 11-12 दिन हमें प्रॉफिट होता है। मोटा मोटा अगर आप मान के चलोगे तो 20 दिन का अगर महीना रहता है जनरली, तो उसमें से 6 दिन हमें लॉसेज हुए थे एंड 12-13 दिन हमें यहाँ पे प्रॉफिट हुआ था। तो आप यहाँ पे देखोगे कि 2.28 लाख समथिंग का प्रॉफिट हुआ है एंड 6000 समथिंग इसके गवर्नमेंट चार्जेस गए हैं। तो गवर्नमेंट चार्जेस जो है थोड़े कम लग रहे होंगे आपको यहाँ पे, क्योंकि इसमें हमने प्रॉपर डायरेक्शन ही खेला था। आप यहाँ पे अगर मार्केट देखोगे, जैसा कि यहाँ पे मैं nifty बैंक लगा लेता हूँ एक बार, एक सेकंड। तो bank nifty के अंदर अगर आप देखोगे तो काफ़ी अच्छी ट्रेंडिंग मार्केट रही थी जुलाई के मंथ से ही। यहाँ पे आप देखोगे कि पूरे ऊपर नीचे जाके, मतलब आप यहाँ पे देखो 2000 पॉइंट से ज़्यादा का मोमेंटम यहाँ पे हो रखा है। लेकिन जून के महीने में आप वहीं पे देखोगे तो 1000 पॉइंट का मोमेंटम भी नहीं है। तो इस टाइम पे हमारा जो था उतना पैसा नहीं बनता है, लेकिन जब ये ट्रेंडिंग मूव्स आते हैं तो हम ट्राई करते हैं कि उसको पूरा कैप्चर करें, राइट। तो इस तरीके से ही ये रहता है। यहाँ पे आपको दिखाता हूँ कि अब ये देखो यहाँ पे 2.2 लाख है net profit after deducting the charges, लेकिन इसके अंदर से भी 30% जो है मोदी जी लेके चले जाएंगे।
राइट। एंड उसके बाद फिर गवर्नमेंट चार्जेस जो रहेंगे, सेस सरचार्ज वगैरह ये सब करके एट the and आप मोटा मोटा मान के चलो इंडिया में आप कुछ भी कमा रहे हो तो आपको एट the end 50% ही मिलता है, राइट। तो मैंने माइंड में बस ऐसे मेकअप कर लिया है कि भाई कितना भी पैसा यहाँ पे दिखे उसका मैं आधा ही मान के चलूँगा कि मेरे अकाउंट में एक्चुअली आएगा, राइट। तो उससे क्या होता है, पीस ऑफ माइंड थोड़ा सा रहता है। एंड बाद में जब पैसा जाता है अकाउंट से, क्योंकि जैसे कि आपने अभी 31 से पहले जो भी आपने भरा होगा ITR वगैरह, उसके अंदर कुछ ना कुछ आपको टैक्स देना रहा होगा। टैक्स रिफंड बड़े रेयरली आते हैं, मेरा तो शायद आखिरी बार पता नहीं 2019 के आसपास आया था। तो उसके बाद से क्या है कि आपको टैक्स देना ही पड़ता है, काफ़ी दुख तो होता है उस चीज़ में, पर कोई बात नहीं, आप कितना भी कमा लो कुछ ना कुछ सबको देना ही पड़ता है, राइट। तो आप यहाँ पे देखोगे सारे nifty, bank nifty, ये सारे ट्रेड्स हैं जो मैंने Telegram चैनल पे भी डाले हुए हैं कि मैंने किस दिन कैसे कैसे ट्रेड लिया हुआ है, तो आप उसको देख सकते हो। आप हमारा Telegram चैनल ज्वाइन कर सकते हो omnibulls नाम से, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डाल दूंगा एंड नीचे कमेंट के अंदर भी मेंशन कर दूंगा, राइट। एंड चलिए अब देख लेते हैं stocks के बारे में कि मंडे को आप कौन से stocks ट्रेड कर सकते हो। वैसे तो मैं Telegram पे डालता रहता हूँ कि आप कल के दिन ये stocks आप ट्रेड कर सकते हो, लेकिन मैं यहाँ पे आपको शो भी कर देता हूँ कि किस तरीके से मैं इसको फिल्टर आउट करता हूँ, जैसे मेरा क्या प्रोसेस रहता है stocks फिल्टरिंग का, ठीक है। तो अब जैसे मैंने यहाँ पे nifty 50 लगा लिया है, तो यहाँ पे आप देखोगे डेली चार्ट पे यहाँ पे एक छोटे से रेंज के अंदर ये बना हुआ है, तो हो सकता है कि ये मार्केट यहाँ से बिल्कुल ही ऊपर चला जाए या फिर गैप डाउन खुल के नीचे आ जाए। फ्लैट ओपनिंग अगर होएगी तो मुश्किल है कि वो नीचे की तरफ आएगा, गैप डाउन खुलना बड़ा ज़रूरी है मार्केट को, ठीक है। तो यहाँ पे हमने nifty का देख लिया कि थोड़ा सा एक डाइसी मोमेंटम यहाँ पे है, कहीं पे कोई क्लियर कट यहाँ पे ब्रेकआउट वगैरह का कोई सिनेरियो नहीं है, ठीक है। तो हम अभी stocks को डिस्कस कर लेते हैं। अदानी मैं रेकमेंड नहीं करूँगा कि आप ट्रेड करो, थोड़े वॉलेटाइल stocks रहते हैं अगर आप बिगिनर हो तो अदानी स्टॉक से थोड़ा दूर ही रहो, राइट। तो अदानी को अभी हम थोड़ा होल्ड पे रखते हैं। अपोलो हॉस्पिटल आप देखोगे तो अभी भी थोड़े सपोर्ट लेवल के आसपास यहाँ पे ये बना हुआ है, राइट। मैं आपको सारे 50 के 50 stocks एनालाइज करके दिखा रहा हूँ कि मैं किस तरीके से देखता हूँ। तो आप इसके अंदर से 3 या 4 stocks अपने कोई भी फेवरेट आप देख सकते हो। जैसे मैं अपने लिए personally doctor Reddy, Divi's lab, Dixon tech, Apollo hospital, ये वाले stocks जो हैं जो 4 या 5 हज़ार की रेंज में होते हैं, वो मैं उनको काफ़ी प्रेफर करता हूँ। मेरे को वो ट्रेड करना थोड़े अच्छे लगते हैं, राइट। ये 2019 से 20 की बात है जब मैं stocks जब ये ट्रेड करता था। तो फिर आप इनको भी देख सकते हो, काफ़ी अच्छा मोमेंटम आप देखोगे कि बड़ी बड़ी कैंडल्स इनके अंदर बनती है। कभी भी आप देख लो कि इतनी बड़ी बड़ी रेड रेड कैंडल्स भी बड़ी बड़ी बन रही है, पूरा ऊपर गया पूरा नीचे गया, राइट। तो इस तरीके से काफ़ी मोमेंटम अच्छे रहते हैं इसके अंदर, ठीक है। अभी आप देखोगे कि थोड़े अच्छे लेवल पे यहाँ पे ये बना हुआ है। एक सेकेंड, ओके, सो अभी हमने देखा था कि यहाँ पे अपोलो हॉस्पिटल जो है यहाँ पे एक ब्रेकडाउन यहाँ पे दे सकता है, एक यहाँ पे फ्लैट ओपनिंग के बाद अगर ये नीचे निकलता है, थोड़ा सा एक स्पेस है, थोड़ा सा कम ही स्पेस है अगर देखा जाए अपोलो हॉस्पिटल के हिसाब से, तो आप इसको इग्नोर भी करके चल सकते हो, राइट। तो आपको जहाँ पे भी लग रहा हो स्टॉक सेलेक्ट करते हुए कि यहाँ पे थोड़ा डाई से मोमेंटम हो सकता है, तो आप उस स्टॉक को इग्नोर ही करो, क्योंकि अगर आप ये देखते रह जाओ कि 50-50% चांसेस है तो आप उस स्टॉक को इग्नोर ही करके चलो, क्योंकि यहाँ पे देखो 50 स्टॉक है, आप कोई भी अच्छा स्टॉक और कोई ना कोई आपको मिल जाएगा जहाँ पे आपको लगे एटलीस्ट कि 70% प्रोबेबिलिटी है ट्रेड करने की कि ये हमारे फेवर में जा सकता है, एक अच्छे लेवल पे है, तभी आप उसको ट्रेड करो। बाकी 50-50 या 60-70 के चक्कर में आप पड़ोगे तो इतना फायदा नहीं है, 70 के अबव ही रहना चाहिए। आपके अंदर से वो फीलिंग आनी चाहिए कि हाँ 70% चांसेस है कि यहाँ से ब्रेकडाउन कर सकता है। यहाँ पे आप देखोगे कि काफ़ी अच्छे यहाँ पे रेंज में बना हुआ है, तो हो सकता है रेंज के बाहर ये ब्रेकडाउन करने की कोशिश करे तो एक नीचे की तरफ यहाँ पे कैंडल बना सकता है। तो एशियन पेंट्स को आप selling के लिए मंडे के दिन पे देख सकते हो। एक्सिस बैंक भी एक अच्छा लग रहा है यहाँ पे। अब ये यहाँ पे देखो मेकर ब्रेक लेवल किस तरीके से रहेगा। यहाँ पे पहले इसने क्या करा, एक हेड एंड शोल्डर टाइप की चीज बनाई, यहाँ से ब्रेक डाउन करा, पुल बैक हुआ। हो सकता है अगर ये नेगेटिव यहाँ पे ओपनिंग हो जाए, गैप डाउन खुलेगा तभी केस में ये नीचे चला जाएगा, तो इसको फॉलो थ्रू एक मिल जाएगा। लेकिन अगर फ्लैट ओपनिंग के बाद bank nifty भी ऊपर जाता है तो एक्सिस बैंक भी थोड़ा ऊपर ही रहेगा एंड यहाँ पे ऊपर की तरफ ये आ सकता है, राइट। तो आप देखोगे कि वैसे तो मैं दोनों तरफ की चीज़ें बोल रहा हूँ, लेकिन हमें दोनों चीज़ें माइंड में लेके ही चलनी पड़ेगी कि अगर गैप डाउन होता है तो हम किस तरीके से ट्रेड करेंगे, गैप अप होता है तो कैसे ट्रेड करेंगे, और फ्लैट होता है तो कैसे ट्रेड करेंगे। तो देखो फ्लैट के केस में हम क्या करेंगे, डे हाई ब्रेक करते हैं तो हम इसको बाइंग कर लेंगे। अगर गैप अप भी खुल जाता है तो हम इसमें ट्रेड लेंगे ही नहीं, एंड गैप डाउन अगर खुल जाता है तो हम इसको फर्स्ट 5 मिनट कैंडल के ब्रेक डाउन पे नीचे की तरफ इसको selling के लिए देख सकते हैं, राइट। तो इस तरीके से आपको हर सिनेरियो माइंड में लेके चलना पड़ेगा। बजाज ऑटो जो है हमने ये थर्सडे के दिन डिस्कस किया था कि ये इन्वर्टेड हैमर यहाँ पे बना हुआ है एंड यहाँ पे ब्रेकडाउन शॉर्ट दे सकता है, एंड आप देखोगे फ्लैट ओपनिंग के बाद काफी अच्छा इसने नीचे की तरफ मोमेंटम दिया था। तो ये 2.37%, तो 2% का मोमेंटम अगर आपने इसके अंदर 1.5% भी पकड़ लिया होगा तो भी आपके लिए काफ़ी अच्छी चीज़ है। तो आप Telegram चैनल ज्वाइन कर सकते हो, वहाँ पे मैं ये सारे stocks जो है देता रहता हूँ। तो अगर ये फ्लैट ओपनिंग फिर से आता है तो नीचे की तरफ ही आ सकता है। ऑल्दो यहाँ पे आप देखोगे कि यहाँ पे बाइंग का भी लेवल है, तो इस एक तरीके से देखा जाए तो हम यहाँ पे अब कंफ्यूज हो रहे हैं कि ये लेना चाहिए कि नहीं, तो कंफ्यूज हो रहे हैं तो मतलब कि नहीं लेना है, ठीक है। तो अब आप अगले stocks के ऊपर बढ़ जाओगे। तो अभी अपोलो हॉस्पिटल और एक्सिस बैंक हमारे लिए थोड़े अच्छे लेवल पे बने हुए हैं, तो उसको आप ट्रेड कर सकते हो। बजाज फाइनेंस में भी कोई व्यू बन नहीं रहा है, इनसाइड कैंडल बना हुआ है लेकिन कोई अच्छी क्लोजिंग इसने नहीं दी है। बजाज फिनसर्व भी कोई ठीक मोमेंटम नहीं है, BPCL भी काफ़ी सपोर्ट लेवल के आसपास रिवर्सल हो सकता है एकदम से। भारतीय एयरटेल पे कोई भी बन नहीं रहा है, ब्रिटानिया में भी काफ़ी डाइसी डाइसी कैंडल्स है। अगर देखो मंडे के दिन अगर ये कहीं ऊपर या नीचे लेवल पे कहीं क्लोज करता है ना, तो फिर आप ट्यूसडे के दिन इसमें ट्रेड ले सकते हो, राइट।
तो अब इसको ट्यूसडे के लिए आप देखो इसको कि किस तरफ ये ब्रेकआउट कर रहा है। सिप्ला में कोई व्यू नहीं है क्योंकि आप देखोगे ऊपर नीचे काफ़ी इसने मोमेंटम कर दिया है। एक बड़े गैप अप के बाद मार्केट क्या होता है, वॉलेटिलिटी क्रिएट करता है, उसके अंदर आपके एसएल हिट होने के चांसेस रहते हैं, तो बेटर है कि उसको इग्नोर करके ही आगे बढ़ा जाए। कोल इंडिया में कोई व्यू नहीं है। देखो Coal India, Power Grid, ONGC, oil, GAIL, SAIL, ये वाले सारे जो stocks हैं उनको मैं ट्रेड करता नहीं हूँ एंड मैं रेकमेंड भी नहीं करूँगा कि आप उसको ट्रेड करो, क्योंकि वो थोड़ा एक stocks जो है 100-200 रुपए के stocks हैं और उसमें कुछ खास ऐसा मोमेंटम होता नहीं है। अगर होता भी है तो आप उसको इम्पैक्ट कॉस्ट उस पर ज़्यादा पड़ेगा। अगर आप देखोगे कॉस्टिंग वाइज तो फिर वो ट्रेडेबल है नहीं, एटलीस्ट futures में। stocks में आप फिर भी कर सकते हो लेकिन futures में वर्थ it मेरे को उतना लगते नहीं है। डिविस लैब पे भी इस वक्त कोई मोमेंटम नहीं है। एंड डॉक्टर रेड्डी आप देख सकते हो इसके यहाँ पे आप देखोगे इनसाइड कैंडल यहाँ पे फॉर्म कर रहा है, मल्टीपल इनसाइड कैंडल्स, अगर फ्लैट ओपनिंग का नीचे की तरफ निकलता है ये। फार्मा में थोड़ी सी भी अगर मंदी आपको देखने को मिलती है तो डिविस लैब काफ़ी अच्छा यहाँ पे एक selling का मोमेंटम दिखा सकता है। एक चीज़ आप और कर सकते हो कि 6400 की जो कॉल है डॉक्टर रेड्डी की, वो अराउंड 10-12 रुपए के आसपास आपको मिल रही होगी अभी अगस्त की एक्सपायरी की, राइट। तो इस एक्सपायरी के बीच में इस तरीके से कहीं पे मोमेंटम करते हुए जाएगा, अगर मान लो वर्स्ट के सिनेरियो में भी तो हो सकता है कि 63 पे ही बंद हो जाए। तो आप 64 जो है अभी 1250 रुपये आपको मिल रहे होंगे पर लॉट के हिसाब से उसमें, एंड मार्जिन जो है 70,000 का इसके अंदर यूज होगा, तो आप उसको सेल कर सकते हो 6400 की कॉल डॉक्टर रेड्डी की। तो ये उससे क्या होगा कि आपको 1.5 से 2% का मोमेंटम, 1.5 से 2% का रिटर्न आप इसके अंदर जनरेट कर सकते हो इस मंथ के लिए, राइट। तो आप उसको इनटू the quantity size जितना भी आपका रिस्क एपेटाइट है उसके हिसाब से उसको सेल करके देख सकते हो। तो हम selling के लिए डॉक्टर रेड्डी को मंडे के लिए देख सकते हैं, ठीक है। तो ऐसा जरूरी नहीं है कि आपको ये स्टॉक ट्रेड करने हैं, आप अपने nifty नेक्स्ट 50 भी स्टॉक सिलेक्ट कर सकते हो। मैं सिर्फ nifty 50 के अंदर बता रहा हूँ कि किस तरीके से आप ट्रेड ले सकते हो। ऐसे मोटर पे कोई व्यू नहीं है, sideways मोमेंटम है, ग्रासिम में भी कुछ खास दिख नहीं रहा है, HCL में भी कुछ खास नहीं है। HDFC एक बाइंग की तरफ अच्छा दिख सकता है क्योंकि bank nifty जो है सपोर्ट लेने का ट्राई कर रहा है एंड इसने भी यहाँ पे डब्ल्यू पैटर्न फॉर्मेशन शुरू कर दिया है, तो हो सकता है फ्लैट ओपनिंग के बाद अगर ऊपर निकलता है तो फिर ये बाइंग की तरफ जा सकता है। HDFC life भी हमने देखा था बाइंग के लिए तो वेडनेसडे के दिन, बट ये गैप डाउन ओपन हो गया तो इसके अंदर कोई ट्रेड नहीं बना। लेकिन अब क्या वर्क है, वापस से उसी लेवल पे आ गया है एंड एक 4 दिन थोड़ी सी नैरो रेंज बना रही है, तो NR4 के हिसाब से फ्लैट ओपनिंग का अगर ये ऊपर निकलता है तो इसके अंदर एक बाइंग का मोमेंटम मिल सकता है, राइट। तो हीरो मोटोकॉर्प पे कोई मोमेंटम नहीं है, ऑल्दो सारे जो nifty के ऑटो stocks हैं वो काफ़ी बेयरिश हैं, तो इसलिए हमने बजाज ऑटो भी उस टाइम selling के लिए देखा था क्योंकि हीरो मोटोकॉर्प में ऑलरेडी मोमेंटम हो चुका था, बजाज ऑटो के अंदर अभी पेंडिंग था, तो हमने इसलिए बजाज ऑटो भी सिलेक्ट किया था। हिंडाल्को sideways रेंज में है, हिंदुस्तान यूनिलीवर भी कुछ खास मोमेंटम नहीं है।
ICICI bank में भी कोई व्यू नहीं है। ITC एक अच्छा शॉर्ट यहाँ पे दिख रहा है, ऑल्दो आप देखोगे 4-5 दिन ऑलरेडी इसने मोमेंटम कर दिया है, लेकिन यहाँ पे ये सपोर्ट को ब्रेक कर सकता है। अगर इसको नीचे आना होगा तो समवेयर अराउंड नीचे कहीं क्लोजिंग देनी पड़ेगी इस लेवल के आसपास, तभी ये थोड़ा और नेगेटिव यहाँ पे बनेगा, राइट। पहले यहाँ पे इसने यहाँ पे ब्रेकआउट दिया, फिर यहाँ पे breakout failure करके ये नीचे की तरफ आ गया। तो breakout failure में क्या होता है कि मोमेंटम थोड़ा फास्ट आता है, जल्दी से मार्केट नीचे आ जाती है। indusind bank पे कोई खास व्यू नहीं है, इन्फोसिस पे भी कोई खास व्यू नहीं है, JSW steel पे sideways है, kotak bank थोड़ा बाइंग की तरफ दिख सकता है क्योंकि यहाँ पे सपोर्ट यहाँ पे ले रहा था, ऊपर जाके नीचे इसने हैमर कैंडल यहाँ पे फॉर्म करी है, तो फ्लैट ओपनिंग के बाद अगर ऊपर निकलता है तो ये बाइंग की तरफ इसको आप देख सकते हो। LTM में कोई मोमेंटम नहीं है, L&T में कोई खास मोमेंटम लग नहीं रहा, M&M भी इग्नोर कर सकते हैं, मारुति के अंदर कुछ खास नहीं है। NTPC वैसे तो अब देखो ये वही वाले stocks है, NTPC, ONGC ये सब, लेकिन यहाँ पे क्या है कि इसको ट्रेडेबल किया जा सकता है, इग्नोर भी कर सकते हो अगर आपको पसंद नहीं है स्टॉक, मतलब मेरे को तो पर्सनली पसंद नहीं है NTPC and ये सब वाले, पर ये selling की तरफ आप इसको देख सकते हो। नेस्ले इंडिया में थोड़ा ठीक लग रहा है, यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन आपको यहाँ पे जाती दिख रही होगी, हो सकता है ये ब्रेकडाउन शॉर्ट यहाँ पे बना दे, इनसाइड कैंडल भी बनी हुई है, selling जो है फास्ट आ सकती है मंडे के दिन पे। तो nifty अगर गैप डाउन खुलता है तो फिर आप इसको ट्रेड कर सकते हो। ONGC में कोई व्यू नहीं है, पावर ग्रिड ट्रेड करना ही नहीं है। रिलायंस जो है थोड़ा अच्छा बाइंग मोमेंटम यहाँ पे दिखा सकता है, यहाँ पे आप देखोगे कि एक सपोर्ट यहाँ पे ले रहा है, ऊपर की तरफ गया था, जियो के बाद JFS की जो न्यूज़ आई थी उसके बाद फिर नीचे आया, फिर वापस से अब सपोर्ट लेने का ट्राई कर रहा है, तो हो सकता है फ्लैट ओपनिंग के बाद ये 2560 के ऊपर मोमेंटम ट्राई करने का, क्लोजिंग का ट्राई करेगा, राइट। SBI में कोई मोमेंटम नहीं है, SBI में भी कोई मोमेंटम नहीं है, सन फार्मा कोई खास लग नहीं रहा, TCS भी डाइसी है, टाटा कंज्यूमर एक आ सकता है नीचे की तरफ, यहाँ पे आप देखोगे इनसाइड कैंडल फॉर्म करी हुई है, 2-3 मोमेंटम करा फिर sideways चला गया, तो हो सकता है ऊपर या नीचे जहाँ भी ब्रेकआउट करे फ्लैट ओपनिंग के बाद, इसके अंदर दोनों साइड का आप मोमेंटम लेके चल सकते हो, राइट। टाटा मोटर्स के अंदर अगर आप देखोगे ठीक है, कोई खास मोमेंटम लग नहीं रहा है, हो सकता है ब्रेकडाउन गिर जाए पर डाइसी है थोड़ा। टाटा स्टील के अंदर कुछ खास मोमेंटम नहीं है, टेकम भी थोड़ा ऑलरेडी भाग चुका है, टाइटन के अंदर मिडल पे क्लोजिंग है, UPL भी थोड़ा ट्राई कर रहा है sideways ही, अल्ट्राटेक में भी कुछ खास नहीं है। विप्रो के अंदर एक अच्छा मोमेंटम यहाँ पे आप देख सकते हो ऊपर की तरफ, यहाँ पे गया था डब्लू पैटर्न बनाने का, यहाँ पे ट्राई कर रहा है, तो हो सकता है कि ये ऊपर वापस से स्पाइक को रिटेस्ट करने के लिए आ जाए, राइट। तो जो मार्केट में जो ऐसी स्पाइक्स होती हैं कभी कभी इसको रिटेस्ट करने के लिए मार्केट आ जाता है, तो फ्लैट ओपनिंग के बाद एक यहाँ तक का मोमेंटम आप इसके अंदर देख के चल सकते हो, राइट। और हाँ ठीक है, तो फिर यही सारे stocks है, तो हमने सारे stocks इसको डिस्कस कर लिए। आप देखोगे कि 5 से 10 मिनट का टाइम इसके अंदर लगता है, शुरू शुरू में आपको थोड़ा ज़्यादा टाइम लग सकता है, लेकिन अगर आप मन में भी करते रहोगे, जैसे मैं तो आपको अभी बोल के दिखा रहा था, लेकिन एक टाइम के बाद आप बस क्लिक क्लिक कर करके उसको जल्दी से फिल्टर आउट कर सकते हो, राइट। तो इतना कुछ खास टाइम इसके अंदर लगता नहीं है। बाकी हमने यहाँ पे अराउंड 2 लाख समथिंग का प्रॉफिट इसके अंदर किया था, धीरे धीरे आप भी इसको अचीव कर लोगे, राइट। तो I think that's all for today guys, and video अच्छा लगा तो डेफिनेटली वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। एंड आप Telegram चैनल भी omnibulls का ज्वाइन कर सकते हो, वहाँ पे मैं सारी कॉल्स आपको देता रहूँगा, राइट। तो that's all for today guys.